Hello everyone, my name is shivansh bhasin and welcome to my daily analysis video. So आज सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी की। तो निफ्टी पे अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँ तो आज का जो डे लो था उसे ब्रेक नहीं करा था जो ओपनिंग था। सो ये एक पॉजिटिव साइन था, बट एक इनसाइड कैंडल बनी है तो उसके लिए हमें थोड़ा सा कॉशियस भी रहना पड़ेगा। बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी ने यस अपना ओपनिंग का लो को ब्रेक करा था, उसके बाद एक डबल बॉटम क्रिएट करा, उसके बाद दोबारा ऊपर गया। It's a good sign too. अब क्या इसी लेवल पे हमें सेलिंग स्टार्ट कर देनी है? क्या मार्केट पे हमें दोबारा सेलिंग बना लेनी है? ये सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। हमें कौन से परफेक्ट लेवल से सेलिंग बनानी है? क्या मार्केट अब सेलिंग के लिए बची है, नहीं बची है, क्या अब ऊपर जा सकती है यहाँ से? सारी बातें इस वीडियो के अंदर करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं फाइव स्टॉक्स की जिस पे आप लोग कल ट्रेड ले सकते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज से हम लोगों ने अपने ट्रेड सेटअप्स स्टार्ट कर दिए हैं, जो कि मैं मार्च से अपने क्लाइंट्स को प्रोवाइड करवाने वाला हूं। एंड आज हम लोगों ने दो कॉल्स ली थी, एक तो बैंक निफ्टी बाय था जिस पे हम लोगों को अच्छे टारगेट्स मिल गए थे, एंड आईसीआईसीआई बैंक शॉर्ट था। सो एक ये हेज पोजीशन थी, बैंक बाय एंड, uh, उसका इंडेक्स बाय था एंड उसका स्टॉक शॉर्ट था बिकॉज ऑब्वियसली मार्केट वीक थी, ठीक है। तो यस, हम लोगों को दोनों में बहुत अच्छे टारगेट्स मिले, हमारे टारगेट्स हिट हुए एंड लास्ट पे हम लोगों ने एक स्ट्रैटेजी दी है, तो जब वो हिट करेगी I will definitely tell you. Okay, so अगर मुझे टाइम मिला इस वीडियो को एडिट करने का तो डेफिनेटली मैं यहाँ पर भी डाल दूंगा, तो आप लोग देख पाएंगे। मैं स्क्रॉल करते हुए आपके सामने वीडियो प्रेजेंट कर दूंगा कि किस तरीके से मैंने आज कॉल्स प्रोवाइड करवाई है। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं वो है विप्रो। विप्रो आज आईटी सेक्टर पे हम लोगों ने देखा था एक बाइंग आ रही थी, तो विप्रो को जब मैं स्टडी कर रहा था तो मैंने देखा कि एक double bottom type of scenario create करा है। अगर आप यहाँ देख सकते हैं कि एक डबल बॉटम सिनेरियो यहाँ पर क्रिएट करा है इसने एंड एग्जैक्ट इस लेवल से एक बाउंस देना इसने स्टार्ट करा है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये continuously it's making lower lows and lower highs, ठीक है, continuously it's making lower lows and lower highs. उसके बाद अब मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर स्टॉक पे किस तरीके से परफॉर्म करता है। एक डबल बॉटम क्रिएट हो चुका है जो कि एक रिवर्सल का साइन दे चुका है। Now what it can do, आप देख सकते हैं ये ऊपर गया, नीचे आया, रिट्रेसमेंट लिया, ये अराउंड होगा इस पूरी अप मूव का 50% या तो 61.8%। अब उस इसने एक हैमर बनाई एंड हैमर बनाने के बाद ऊपर जा रहा है। सो यस, अगर यहाँ से ऊपर बढ़ना स्टार्ट करता है तो I think my target should be this particular level according to Fibonacci retracement, ठीक है। तो अगर मैं सबसे पहले फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसने सपोर्ट कहाँ लिया है, एग्जैक्ट सपोर्ट लिया है इसने इस लेवल पे जो कि 61 का लेवल है। ये लाइन मैंने ड्रॉ करी है, अगर मैं इसे रेड कलर से कर देता हूं आपको दिख पा रही होगी। तो ये एग्जैक्ट 61 पे इसने सपोर्ट लिया and it bounced back again, ठीक है। तो what should be my target, मेरे टारगेट होगा वो होगा अकॉर्डिंग टू फिबोनाची एक्सटेंशन।
सो फिबोनाची एक्सटेंशन के अकॉर्डिंग मेरे को जो टारगेट्स लग रहे हैं वो इन बिटवीन इस रेंज के अंदर लग रहे हैं, जो कि यहाँ तक ये पर्टिकुलर स्टॉक आ सकता है। I am not saying कि वो अपने प्रीवियस हाई को क्रॉस करेगा, बट वो यहाँ तक आ सकता है जिस तरीके से लग रहा है। तो you can buy above 416.5, 416.5 के ऊपर आप बाय कर सकते हो and I think the target should be 421 and between 423, ठीक है। You can put your stop loss at around 412, 413, ठीक है। चलिए बात करते हैं to our next stock, that is Jubilant Food Works. Jubilant Food Works का मैं डेली चार्ट को ओपन करता हूं and you can see very clearly, आप यहां क्लियरली देख सकते हैं एक वी शेप रिकवरी आई। वी शेप रिकवरी के बाद सेम तरीका हम लोगों ने देखा था निफ्टी के अंदर बना था, सेम एग्जैक्ट रिलायंस के अंदर बना था जब रिलायंस डबल हुआ था, आपको याद होगा। सो इसने ब्रेकआउट दिया, अच्छे से सस्टेन करा, नीचे आया, नीचे आके रीटेस्ट करा, एक इंडिसाइसिव कैंडल बनाई and it gave a breakout, ठीक है। रीटेस्ट करके ऊपर की तरफ दोबारा स्टार्ट करा है, जो इंडिसाइसिव कैंडल थी उसके ऊपर जाके उसने क्लोज करा है। As you can see it here, आप यहाँ देख सकते हैं इसने इनडिसाइसिव कैंडल के हाई जो उसका ओपन प्राइस था उसके ऊपर जाके क्लोजिंग दी है। So yes, it's a good sign. हम लोग डेफिनेटली इस जुबिलेंट फूडवर्क्स को भी बाय कर सकते हैं एंड शायद ये अपने प्रीवियस हाई को भी ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। So yes, we can go for a buy. I think ये ऊपर जाएगा, एक बार और रिट्रेसमेंट लेगा and it started to move back up again, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी डेफिनेटली वॉच करेगा। आपको डेफिनेटली अगर ये स्टॉक ऊपर बढ़ना स्टार्ट करता है तो आपको बढ़िया लेवल्स एंड बढ़िया टारगेट्स भी मिल सकते हैं, एक स्विंग ट्रेड आपके लिए हो सकता है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं, that is TVS motor. TVS motor पे भी आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि एक इस लेवल से एक रैली अप मूव स्टार्ट हुई। It created a double bottom, sorry double top create करा। डबल टॉप क्रिएट करने के बाद बहुत तेजी से शार्प फॉल आया। फॉल आने के बाद जो ये पूरी अपमूव थी, अगर मैं आपको दिखाता हूं, ये पूरी अपमूव थी उसका एग्जैक्ट 50% कवर करा। यहां पर इसने एक डबल बॉटम क्रिएट करा, ठीक है। जब डबल बॉटम क्रिएट करा उसके बाद एक गैप अप के साथ ओपनिंग हुई है एंड वहां पर हम लोगों ने हाई लेवल्स पे ही जाके क्लोजिंग देखी है। So first of all it's a good sign, एक अच्छा साइन है ये, ठीक है। सो डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग एक बाइंग कर सकते हैं, बट अगर ये थोड़ी सी डिप देता भी है, फॉर एग्जांपल मतलब 610 या छह सौ दस ग्यारह के आसपास आता है, तो भी आप इस पर एक बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। मेरा जो स्टॉप लॉस होगा वो 604 का होना चाहिए and I think the target should be around six twenty seven, मतलब 625 मान के चलते हैं, 625 टू 635, ठीक है। दो टारगेट्स मैंने आपको बता दिए, तो इसके बेसिस पे आप काम कर सकते हो। Let's move to our next stock, that is Amara Raja battery.
अमर राजा बैटरी पे अगर मैं आपको दिखाता हूँ, सी यहाँ पे भी सेम टाइप ऑफ सिनेरियो था, एक शार्प अप मूव, एक फॉल, एग्जैक्ट इसने सपोर्ट लिया है 50% रिट्रेसमेंट पे and right now it started to move back up again, ठीक है। प्लस अगर आप यहाँ देखेंगे एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो इस पे भी बना, एक शार्प फॉल के बाद एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो बना है। प्लस आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था एंड फर्स्ट टाइम यहाँ पर रीटेस्ट करके रिजेक्शन भी देखने को मिला था। So I think it's a good level for a buy, but अभी आप लोगों को मैं बाय करने की सलाह नहीं दूंगा। राइट नाउ करंट प्राइस जो है वो नाइन हंड्रेड रुपीज़ का है, बट अगर nine hundred and three, nine hundred and four के ऊपर सस्टेन कर रहा हो तो बाय करिएगा for a first target of nine hundred and twelve, जो कि एक छोटा सा माइनर रेजिस्टेंस है। बट जैसे ही nine hundred and twelve, nine hundred and fifty निकल जाएगा गाइस तो नाइन फोर्टी तक भी जा सकता है। तो स्टॉक को वॉच करके रखिएगा, या फिर आप नाइन फिफ्टीन तक कम क्वांटिटीज बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। जब ये ब्रेकआउट देगा तब अपनी क्वांटिटीज ऐड कर सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ नाइन फोर्टी, ठीक है। और last stock is Eicher motor. Eicher motor पे भी आप देखिए पूरा सिनेरियो समझ सकते हैं। यहाँ पर इसने एक पैटर्न को फॉर्म करा है, जिस पैटर्न का हम नाम देख सकते हैं that is the Gartley pattern, ठीक है। इसने गार्टले पैटर्न फॉर्म करा है, एक बुलिश गार्टले पैटर्न है एंड डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग एक बाइंग को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। As you can see it here, ये एग्जैक्ट इस लेवल से आया एंड इस लेवल से अप मूव स्टार्ट कर रहा है और इसी लेवल पे इसने एक डबल बॉटम भी क्रिएट करा है, ठीक है। So I think this is, ये एक स्मॉल रेजिस्टेंस का काम कर रहा है जो कि यहाँ से दस रुपये ऊपर है। करंट प्राइस इज twenty five sixty. सो जैसे ही twenty five seventy sixty eight के ऊपर निकलेगा you can go for a buy. I think the target should be twenty six hundred और twenty six hundred and fifty का, जो कि मुझे पॉसिबल है, आराम से आ सकता है। अगर मैं आप लोगों को क्लियर टारगेट्स और अच्छे से बताता हूँ, ये स्टॉक डेफिनेटली मुझे लगता है कि अगर यहाँ से कल अपमूव दे देता है तो बहुत बढ़िया टारगेट्स आपको मिल सकते हैं in a swing trading. I think, uh, जो इसका मैक्सिमम टारगेट होना चाहिए दैट शुड बी ट्वेंटी सेवन हंड्रेड और ट्वेंटी सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी का। सो, मतलब यहाँ से दो सौ पॉइंट तक की भी रैली ये दे सकता है stock with a matter of time. तो स्टॉक को भी आप स्विंग trading के लिए रख सकते हैं, बट पहले ट्रेड्स को निकलने दीजिए, बाय पोजीशन आने दीजिए तभी, क्योंकि सेफ प्ले करना है। Market is very volatile, market ऊपर या नीचे कहीं पर भी मूव दिखा सकती है, तो हमें उसी के बेसिस पे कम क्वांटिटीज पे ट्रेड करना है जब हम लोग बाय साइड में होंगे, ठीक है। तो आई थिंक मैंने स्टॉक्स की एनालिसिस आपको क्लियर वे में समझा दी होगी। Let's move to Nifty and bank Nifty. तो सबसे पहले बैंक निफ्टी की बात करते हैं। बैंक निफ्टी में मैं फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन कर लेता हूं एंड, uh, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं एक गैप अप ओपन मिला, नीचे आया, it created a double bottom. इसने फ्राइडे को एक डबल बॉटम को क्रिएट करा था उसके बाद हम लोगों ने देखा ऊपर की तरफ इस लेवल पे क्लोजिंग मिली थी, ठीक है, ऊपर खुला नीचे आया इट, यहाँ आप देख सकते हैं आज का जो इसका लो है दैट इज 35,000 का। सो 35,000 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और एक स्टॉप लॉस, ठीक है। सो 35,000 एग्जैक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन नहीं करेंगे, उससे थोड़ा सा नीचे, यानी कि twenty nine, thirty four thousand nine fifty के आसपास तक का। सो thirty nine, thirty four thousand nine fifty के आसपास तक का आप लोग एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो। एंड आई थिंक कि अगर ये एक वेज पैटर्न है, अगर इस वेज पैटर्न का एक फॉलिंग वेज पैटर्न है, अगर फॉलिंग वेज पैटर्न का एक ब्रेकआउट आता है और वो एक बाइंग साइड में ही आता है, तो जनरली अगर इसका एक ब्रेकआउट आता है तो definitely we can go for a buy and I think the target should be around this level जो कि 35,880 के है। और इसके ऊपर आपको बिल्कुल भी होल्ड नहीं करना। एग्जिट मैं तो कहूँगा इससे थोड़ा सा नीचे और ले आओ, 35,800 के आसपास पोजीशंस को एग्जिट कर देना, बिकॉज वहां पर हम लोग अपॉर्चुनिटीज फाइंड करेंगे। Let me show you in levels के हम आसपास हम लोग एक कोई भी अपॉर्चुनिटी अगर हम लोगों को मिलती है ना 15 मिनट्स टाइम फ्रेम शॉर्टिंग के लिए, ठीक है, you have to go for a short, ठीक है। कम क्वांटिटीज पे शॉर्ट करना, हल्के हल्के नीचे आए क्वांटिटीज ऐड करते रहो, हल्का सा बाउंस दे के नीचे आए क्वांटिटीज और ऐड करो शॉर्ट के लिए, बिकॉज मैं जो कॉन्फिडेंस हूँ वो शॉर्ट के लिए हूँ। बट जो मुझे एक्सपायरी लग रहा है कि एक्सपायरी इसके ऊपर भी नहीं होगी और आई थिंक कि शायद इसके नीचे भी नहीं होगी, इस रेंज के अंदर ही मुझे लग रहा है कि एक एक्सपायरी देखने को मिल सकती है, या फिर अगर इसका बॉटम तोड़ता है या टॉप तोड़ता है तो हम लोगों को नए लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। बट आई थिंक कि अभी कुछ टाइम के लिए ये इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर सकता है, तो इसके बेसिस पे हम लोग ट्रेड लेंगे। ओके, तो let's move to bank Nifty. Nifty bank Nifty हो गया, let's move to Nifty. So Nifty पे भी एक similar type of situation I am seeing. देखिए सबसे पहले चीज मैं आपको दिखाता हूं, ये एक गैप है जो गैप अभी तक फिल हुआ नहीं है, ठीक है। यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग हुई, उसके बाद यहाँ पर एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, तो ये गैप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत रेयरली और बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट होता है ये गैप, ठीक है। सो इसको हम लोग इवनिंग स्टार बोलना चाहें तो वो भी बोल सकते हैं। और एक जो हमारे फ्रेंड ने हमें बताया था उमेश शर्मा जी ने, दैट इज कि एक आइलैंड पैटर्न होता है, तो जो जिसके बारे में मुझे नहीं पता था, बट डेफिनेटली नॉलेज प्रोवाइड हुई है हम लोगों को। सो ये फिल करना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी डिफिकल्ट टू मतलब फिल दिस गैप। और लेवल क्या है, एक psychological level, that is the 15,000 level. So 15,000 को क्रॉस करना है इट्स वेरी डिफिकल्ट, और आई थिंक कि 15,000 के आसपास तक ये आएगा एक्सपायरी वाले टाइम पे, एंड उसके बाद हम लोग एक शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं। So let me tell you कब बाय करना है, because I am on a buy side, not on a aggressive buy side. तो मेरी जो स्ट्रैटेजी है वो मेरे लिए है कि अगर 14,800 के ऊपर क्लोजिंग मिलती है, यानी कि यहाँ से 30 रुपये ऊपर भी अगर एक्सपायरी वाले दिन क्लोजिंग दे देगा So I am gonna get a very very good profit, ठीक है। 15,100 के ऊपर क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए और 14,800 के ऊपर होनी चाहिए। सो, आप यहाँ देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, अ, ये हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा एंड इस वाले को हम इग्नोर मार देते हैं, ठीक है। तो आई थिंक कि ये गैप है, इस गैप तक आना चाहिए, इसको भी इग्नोर कर देते हैं बिकॉज आई डोंट थिंक ये गैप को फिल करेगा। ये टारगेट होगा हमारा दैट इज द 14,900 और 15,000 का लेवल, ठीक है। सो आपको कॉशियस हो जाना है, आपको एग्जिट कर देना है इन द 14,900 के आसपास, जो कि 100 पॉइंट है, आपको बहुत आराम से मिल रहे हैं, it's well and good till expiry, ठीक है। तो 100 पॉइंट आप लेकर चल सकते हैं एंड उसके बाद अगर आप लोग बाय एग्रेसिव है, अगर थोड़े रिस्की हो तो 15,000 तक के लिए भी रुक सकते हो, बट वहां पे कोई भी इंडिकेशन अगर आपको नेगेटिव कैंडल दिखती है, दो रेड कैंडल भी ऊपर टॉप में दिख जाती है, go for a short. I don't think कि वो गैप इतनी जल्दी फिल करेगा, ठीक है। So let me tell you the range once again, मैं आपको एक रेंज एक्सप्लेन कर रहा हूं। The range should be this and this. ये एक रेंज है टॉप में 15,000, चलिए एक छोटा सा और ऊपर लेते हैं, 15,100 ले लेते हैं, ठीक है। 15,100 ऑन अ हायर साइड और 14,650 ऑन अ लोअर साइड, ठीक है। तो इसके बेसिस पे अब आपको ट्रेड करना है। अभी हम लोग लॉन्ग इसलिए जा रहे हैं बिकॉज जो रिस्क है वो कम है, 100 रुपए का ही रिस्क है, सॉरी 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 द पैटर्न का ब्रेकआउट है, इसलिए हम लोग बाय साइड में जा रहे हैं, but risk to reward ratio बिल्कुल सेम है बिकॉज रेंज के एग्जैक्ट बॉटम पे ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट करता है गो फॉर अ बाय, नीचे जाना स्टार्ट करता है go for a sell, but मैं सेल के लिए ज्यादा रिकमेंड अभी नहीं करूंगा, ठीक है, बिकॉज जब तक अगर मैं let me show you ना daily time frame, daily time frame पे अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हैं कि एक इनसाइड कैंडल बनी है और एक गैप अप के साथ ऊपर ही क्लोजिंग हुई है। So nor it's a bearish sign nor it's a bullish sign, neither it's a bullish sign, ठीक है। सो यहां पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है, इस स्ट्रॉन्ग कैंडल के आसपास ही ट्रेड कर सकता है। अगर इस स्ट्रॉन्ग कैंडल के ऊपर ब्रेकआउट देता है this should be our target, नीचे आता है तो we know that it's gonna fill its this particular gap down, ठीक है। सो, इसके बेसिस पे ट्रेड लेना, आई थिंक आप लोगों को अच्छे तरीके से रिटर्न मिल सकते हैं अगर आप मेरे काम करे हुए तरीकों से चलोगे। So if you like this video, अगर आप लोग नए हो, सब्सक्राइबर हो, तो please definitely subscribe to my channel, like this video. Let's aim for a thousand likes. अगर 1000 लाइक्स आते हैं सो मैं आप लोगों के सामने 3 स्विंग trading प्रेजेंट करने वाला हूं जो पर्सनली मैं कल बाय करने वाला हूं, ठीक है। सो डेफिनेटली आप लोग अगर इस वीडियो में 1000 लाइक्स लाते हैं तो मैं और वीडियोस ऐसी बनाते रहूंगा। एंड गाइस चैनल को सब्सक्राइब करिए, 1 लाख तक पहुंचाइए कि हम लोग भी एक सिल्वर प्ले बटन लेकर आ पाए। 2 साल से मेहनत कर रहे हैं, सो हमारे लिए भी कुछ सोचेगा। चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं। मैं shivansh bhasin मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय।